नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में है अविश्वास प्रस्ताव से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न लिया गया है, अविश्वास प्रस्ताव किस नियम के तहत पेश किया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव किस नियम के तहत पेश किया जाता है या इस अविश्वास प्रस्ताव का वर्णन किस नियम में या आर्टिकल में दिया हुआ है? तो इसका आंसर है नियम 198 या एक सौ अंठानवे के तहत पेश किया जाता है, यानी कि एक सौ अंठानवे में इसका वर्णन या इसका उल्लेख है अविश्वास प्रस्ताव का। तो दोस्तों, इसके साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव पेश करने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए, यानी कि कितने सदस्य होने चाहिए अविश्वास प्रस्ताव लाने के पक्ष में? तो दोस्तों, इसका आंसर, सही आंसर है लगभग न्यूनतम 50 सदस्य होने चाहिए अविश्वास प्रस्ताव लाने के पक्ष में। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव कहाँ पेश किया जा सकता है? अविश्वास प्रस्ताव कहाँ पेश किया जा सकता है? ऑप्शन है राज्यसभा में किया जा सकता है, लोकसभा में, या सी ऑप्शन है ए और दो, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में, या फिर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि अविश्वास प्रस्ताव जो है वो केवल और केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है और केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है, राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। अविश्वास प्रस्ताव किसके खिलाफ लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव किसके खिलाफ लाया जाता है? तो और इसका सही आंसर है दोस्तों, यह वर्तमान सरकार के खिलाफ लाया जाता है। वर्तमान सरकार के खिलाफ लाया जाता है, जिसकी सरकार होती है उसके खिलाफ लाया जाता है विपक्ष नेताओं द्वारा। तो इसके बाद चलते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पेश करने से पहले इसकी लिखित सूचना किसे देनी होती है? किसको देनी होती है? तो इसका सही आंसर दोस्तों, इसकी सूचना लोकसभा अध्यक्ष को देनी होती है। और लोकसभा अध्यक्ष को पहले बता दिया जाता है कि हम अविश्वास प्रस्ताव पेश करने जा रहे हैं। और दोस्तों, यह सुबह 10 बजे से पहले बता देना जरूरी होता है। यदि 10 बजे के बाद बताते हैं तो यह पेश नहीं होता उस दिन, अगले दिन पेश होगा। यानी जिस दिन पेश करना होता है उसके सुबह 10 बजे के पहले लोकसभा को सूचना देना अनिवार्य है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव किस पार्टी द्वारा लाया गया था? जो अभी लाया गया है 2018 में मोदी सरकार के खिलाफ, यह किस पार्टी के द्वारा लाया गया है? तो उस पार्टी का नाम है option B, Telugu Desam party. Telugu Desam party द्वारा लाया गया और इसका समर्थन कांग्रेस ने भी किया है। इसको दोस्तों टीडीपी भी बोलते हैं, टीडीपी इसका शॉर्ट नेम है, तेलुगु देशम पार्टी का शॉर्ट नेम टीडीपी है। इसके द्वारा ही मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया था, जो कि पारित नहीं हो पाया और अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में केवल और केवल 126 वोट पड़े और वर्तमान सरकार यानी कि मोदी सरकार के पक्ष में 325 वोट पड़े थे। तो दोस्तों यह खारिज हो गया था। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। देश में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव किस सरकार के खिलाफ पेश किया गया था? देश में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव किस सरकार के खिलाफ पेश किया गया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि नेहरू सरकार के खिलाफ पेश किया गया था। और किसने किया था? इसके विपक्ष के नेता थे जेपी कृपलानी, जिन्होंने नेहरू सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। इतिहास में पहली बार किस देश की संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया था? इतिहास में यानी कि विश्व में पहली बार किस देश की संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, यानी कि ब्रिटेन में सबसे पहले किया गया था। कब? 1742 में किया गया था। 1742 में दोस्तों रॉबर्ट वालपोल की सरकार के थी यहाँ पर और उनके खिलाफ यह अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास में पहला अविश्वास प्रस्ताव कब पेश किया गया था? भारतीय इतिहास में पहला अविश्वास प्रस्ताव कब पेश किया गया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि अगस्त उन्नीस में पेश किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वाधिक अविश्वास प्रस्ताव किस सरकार के खिलाफ पेश किए जा चुके हैं? सर्वाधिक अविश्वास प्रस्ताव किस सरकार के खिलाफ या किस सरकार ने सामना किया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि इंदिरा गांधी सरकार ने सर्वाधिक अविश्वास प्रस्ताव का सामना किया है। और दोस्तों यह पंद्रह बार, इनके खिलाफ पंद्रह बार अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया था लोकसभा में। इसके बाद अगला प्रश्न है, सबसे ज़्यादा अविश्वास प्रस्ताव पेश करने का रिकॉर्ड किसके नाम है? सबसे ज़्यादा यानी कि सबसे ज़्यादा किसने अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि ज्योतिर्मय बसु ने पेश किया था। और दोस्तों यह इन्होंने लगभग लगभग नहीं दोस्तों, चार बार पेश किया था, वो भी इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ चार बार पेश किया था। इसके बाद नेक्स्ट question है, अविश्वास प्रस्ताव का सामना करते हुए अब तक कितनी बार सरकारें गिर चुकी हैं? अविश्वास प्रस्ताव का सामना करते हुए अब तक कितनी बार सरकारें गिर चुकी हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि दो बार गिर चुकी हैं। दोस्तों एक गिरी थी 1978 में मोरारजी देसाई की सरकार और दूसरी गिरी थी अटल बिहारी की सरकार। अटल बिहारी की सरकार ओनली एक वोट से गिर गई थी, एक वोट कम पड़े थे और गिर गई थी, यानी कि अभी तक केवल दो बार ही ऐसा हुआ है जो अविश्वास प्रस्ताव के कारण सरकार गिरी है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अंतिम बार अविश्वास प्रस्ताव किस सरकार के खिलाफ लाया गया था? अंतिम बार किस सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? या आप तो दोस्तों यह ऑप्शन है सही ऑप्शन बी, यानी कि मोदी सरकार, मोदी सरकार के खिलाफ लाया गया था। दोस्तों यहाँ पर अब जैसे मैंने बताया था 1978 में जो मोरारजी देसाई की सरकार थी वह गिरी थी और, और एक बार गिरी थी उन्नीस सौ अंठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार। यह दो बार गिर चुकी है सरकार अविश्वास प्रस्ताव के कारण। इसके बाद ये प्रश्न हो चुका था। अगला प्रश्न है, अब तक कुल कितनी बार संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश किया पेश किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर अब तक 27 बार पेश किया गया है, 27 बार पेश किया जा चुका है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव नामंजूर होने के बाद विपक्षी दल कितने समय के बाद दोबारा अविश्वास प्रस्ताव पेश कर सकता है? कितने समय बाद? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि अगले छः महीने बाद फिर से यह अविश्वास प्रस्ताव ला सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, यदि अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाए तो क्या होता है? यदि अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाए तो क्या होता है? ऑप्शन ए, मंत्रिमंडल को इस्तीफा देना होता है। ऑप्शन बी है बहुमत प्रधान प्राइम मिनिस्टर को बहुमत के लिए विश्वास प्रस्ताव लाना पड़ता है, या फिर ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि और उपयुक्त दोनों, यानी कि पहले जो जब अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो तुरंत ही मंत्रिमंडल को इस्तीफा देना होता है। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर जो होता है वह विश्वास प्रस्ताव लाता है। इसके साथ ही दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।